नमस्कार friends, support India development programme में एक नया अपडेट आ रहा है जो आप सबको मैं बताने जा रहा हूँ। उस अपडेट को आप ध्यान से सुने और आगे जो मैं बताने जा रहा हूँ उसे लोगों तक पहुँचाए। जो हमारे सदस्य हैं support India के, जितने भी हमारे सदस्य हैं, स्टूडेंट्स हैं, उन सभी के पास ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। इम्पोर्टेंट मैसेज है, इस मैसेज को जो है जितने में शेयर करेंगे उतना आपको फ़ायदा होने वाला है। तो अपडेट ये आ रहा है support India से कि आपने जो भी टीम बनाया होगा, ठीक है, जैसे मान के चलिए आपने डायमंड के लिए 20 का समूह बनाए होंगे या गोल्ड के लिए आपने 10 का समूह बनाए होंगे, तो इसके लिए बहुत बड़ा अपडेट है। तो क्या अपडेट है मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहें। मैं इसके लिए बहुत बड़ा अपडेट आया है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। अपडेट फ्रेंड्स ये है कि सपोज कीजिए कि आपने डायमंड के लिए या गोल्ड के लिए जो भी आपने सदस्य बनाए हैं, ठीक है, जैसे सपोज करिए डायमंड के लिए आपने जो डायमंड कार्ड होता है इसका लिमिट है पाँच लाख, ठीक है, जो आपको हर क्वार्टरली में आपको मिलने वाला है दस हज़ार, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, जैसे जो दस लोगों को हमने समूह बनाया तो उनसे हमने तीन सौ पचास रुपया डोनेट करवाना है। क्या करवाना है? तीन सौ पचास रुपया डोनेट करवाना है। तो अपडेट ये आ रहा है कि तीन सौ पचास रुपया डोनेट अगर नहीं होता है तो क्या होगा? जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने कि तीन सौ पचास रुपया अपडेट आ, नहीं जमा होता है तो क्या होगा। तो इसमें लोग क्या किए हैं, जो आ, जो ज़्यादा दिमाग वाले लोग हैं, इसमें क्या किया है, बिजनेस टाइप बना दिए हैं। जैसे दस का जो है अपना ही घर से जो है समूह बना लिए और कुछ उसमें से भर रहे हैं या कुछ नहीं भर रहे हैं। जैसे कि मान के चलिए दस का समूह है, उसमें से पाँच लोग तीन सौ पचास का डोनेट कर रहे हैं, पाँच लोग तीन सौ पचास का डोनेट नहीं कर रहे हैं। तो इसमें क्या हो रहा है कि एनजीओ को यहाँ पे नुकसान हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, नुकसान क्या हो रहा है कि मान के चलिए जो गोल्ड अचीवर हैं, जिनका गोल्ड कार्ड है, उनको तो एनजीओ ने सहायता के रूप में दस हज़ार देना है, लेकिन जो मेंबरशिप के ज़रिए एनजीओ के पास पैसा जितना जाना चाहिए उतना पैसा एनजीओ के पास नहीं जा रहा है। तो इससे क्या हो रहा है कि जो मेंबरशिप से जो फंड आना है वो नहीं आ पा रहा है। तो इसलिए आने वाले समय में जो अपडेट आया है, आने वाले समय में हो सकता है कि जो को गोल्ड कार्ड वाले हैं, जो दस लोग का समूह बना रखा है, और उसमें से अगर एक भी कम हुआ 350 डोनेट करने में, जैसे 10 है उसमें से नौ लोग कर रहे हैं, एक लोग नहीं कर रहे हैं, आठ लोग कर रहे हैं, दो लोग नहीं कर रहे हैं, तो फिर उनको जो है आने वाले जो क्वार्टरली आना होगा दस हज़ार, वो उनको गोल्ड कार्ड का नहीं देके उनको सिल्वर कार्ड का दिया जाएगा। या तो दस लोग का जो है डोनेट करवाइए, या तो फिर आप जो है आ, दस से अगर दो लोग अगर नहीं डोनेट कर रहे हैं तो दो लोग आप एक्स्ट्रा अपने डायरेक्ट में जो है स्पॉन्सर करके दो लोग न्यू कर सकते हैं। यानी कि दस, कहने का मतलब सीधा सिंपल सा है कि दस लोग अगर आपका गोल्ड अचीवर है तो आपका दस लोग तीन सौ पचास संस्था के पास जाना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह जो है डायमंड कार्ड वाले का भी है। जो डायमंड कार्ड वाले हैं जिनका बीस का समूह बनाना है और बीस का समूह बना चुके और उसमें से भी जो है दो चार लोग तीन सौ पचास नहीं डोनेट कर रहे हैं, तो उनके लिए भी यही है। तो कृपया जो भी ऐसे सदस्य हैं हमारे support India डेवलपमेंट प्रोग्राम में, तो इस वीडियो को देख के आज से ही अपना जो है इसको सुधारने का कोशिश करें, नहीं तो आगे चल के आपके आईडी पे बहुत काफ़ी दिक्कत आने वाला है। तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो को देख के आप लोग को समझ में आ चुका होगा। तो समझ में आ चुका होगा तो वीडियो को भी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और शेयर जितना हो सके, अपलाइन हो, डाउनलाइन हो या क्रॉस लाइन हो, जिस तरह भी हो, जहाँ भी हो, जो लोग ऐसे किए हुए हैं या नहीं भी किए हुए हैं या जो आगे करने वाले होंगे, वो कृपया इस वीडियो को देख के ऐसा ना करें, क्योंकि हमारा जो support India डेवलपमेंट प्रोग्राम है, यहाँ पे बोला गया है कि बेरोज़गार को स्वरोजगार देने का काम कर रहा है। तो इस तरह से आप लोग काम कीजिए ताकि लोगों तक जो है रोज़गार जाए, है ना? या कॉटेज इंडस्ट्री से हो या ब्यूटी पार्लर से हो या यूट्यूब प्रोफेशनल से हो, जैसे भी रोज़गार लोगों तक पहुंचना चाहिए और बिल्कुल जेन्युइन पहुंचना चाहिए। ये नहीं कि आ, उसको एडमिशन करवा दिए, रजिस्ट्रेशन करवा दिए और उनको फिर कोई आ, समझाए नहीं और उनसे 350 डोनेट नहीं करवा रहे हैं। तो इस चीज़ को ध्यान दे, ठीक है? और आगे इस वीडियो को फॉरवर्ड करके इसे support India को सपोर्ट करें। तो इसी के लिए thank you.